वहीं BJP के वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने ट्वीट कर बिहार में सियासी तूफान मचा दिया है। उन्होंने ट्वीट के जरिए कहा कि बिहार में मुख्य विपक्षी दल RJD तेजस्वी और तेज प्रताप से इस कदर परेशान है कि वह अपने संवैधानिक दायित्वों का निर्वाह नहीं कर पा रहा है। उन्होंने दावा करते हुए कहा कि दल में असंतोष और घुटन महसूस करने वाले विधायकों की संख्या बढ़ गई है। पार्टी में कभी भी भूकंप आ सकता है। सुशील मोदी के इस ट्वीट के बाद बयानों का दौर लगातार जारी है। और इस पर विस्तृत जानकारी के लिए हमारे साथ PATNA से हमारे संवाददाता उत्कर्ष जुड़ चुके हैं। उत्कर्ष, राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी का दावा है कि बहुत जल्द RJD में टूट हो सकती है। इससे पूर्व भी कई बार सत्ता पक्ष के नेताओं ने इस तरह के दावे किए, लेकिन अब जो राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने यह दावा किया है कि RJD में भूकंप आ सकता है, क्या कुछ सामने निकल कर आ रहा है उत्कर्ष?
जी हाँ ऋतिक, एक तरफ राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने RJD के जो दो कद्दावर नेता, आपको बता दें कि जो लालू प्रसाद यादव के दो पुत्र हैं, उनको लेकर उन्होंने एक टिप्पणी की है। उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि राजद के जो दो राजकुमार हैं वो इस तरीके से अपनी पार्टी चला रहे हैं कि उनके जो विधायक हैं वो उनसे काफी असंतुष्ट हैं और कभी भी उस पार्टी में भूकंप आ सकता है और जो RJD है वो पार्टी टूट सकती है। ऋतिक।
जी, तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो मैं आपको एक बार फिर बता दें कि राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने यह दावा किया है कि बहुत जल्द ही RJD में भूकंप आ सकता है। RJD की जो पार्टी है वो बहुत जल्दी टूट सकती है। इस पर लेकर उन्होंने तेजस्वी और तेज प्रताप पर भी तंज कसा है। वहीं नेता प्रतिपक्ष TEJASWI YADAV ने एक बार फिर अपने ट्वीट के जरिए तंज कसते हुए सीएम नीतीश से घोटालों से जुड़े कई सवाल पूछे। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि आदरणीय मुख्यमंत्री जी, अब तो बता दीजिए बिहार में कागजों पर हुए दो करोड़ से अधिक कोरोना टेस्ट में कितने फीसदी फर्जी टेस्ट थे? बिहार में सरकार द्वारा सत्यापित अब तक हुए तिरसठ घोटालों में आपकी कोई भूमिका ही नहीं है, तो सब घोटाले भूतों ने किए। आपको बता दें कि कोरोना घोटाला की बात सामने आने पर विपक्ष की ओर से सीएम नीतीश पर लगातार हमले जारी हैं।